हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियोज़ में हम आप सबको set F Urdu ISC ICom IA का जो हुआ है उसके ऑब्जेक्टिव का 100 परसेंट करेक्ट आंसर की बता रहा हूँ। आप लोग फटाफट मिला लें कि आपके कितने सही है। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन भी क्लिक कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और इस वीडियो को आप लोग ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों और साथियों में शेयर करें। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं, आपको मिलाते हैं सेट एफ। साथ ही साथ आपको और भी सेट इस वीडियो पर उपलब्ध है, देख सकते हैं। पहला देखिए कि हरफ नदा की मिसाल क्या है, तो पहले में ये होगा लड़का। इसमें आला का मिसाल क्या है, तो इसमें आरी हो जाएगा। लड़खड़ाहट क्या है, तो लड़खड़ाहट देखिए आपका ना हासिल मसदर है, तीन का सी होगा। कासिफ ने खत लिखा, तो इसमें देखिए कासिफ जो है ना फाइल है, क्या है फाइल। आगे है कि अहमद आया होगा, इसमें आया होगा क्या है, तो इसमें देखिए माजी सा क्या है। और तकल्लिस की मिसाल क्या है, तो तकल्लिस में इसमें गालिब हो जाएगा, सिक्स का है। तारीफ की जद मतलब उल्टा बताना है, तो तारीफ का जद हो जाएगा तौहीन। शर्म का मुदारिफ क्या होगा, तो शर्म का हया होता है, आठ का ये होगा। नाइन नंबर है कान में तेल डालकर बैठने का क्या मतलब है, तो बेपरवाह होना, नाइन का ए होगा। दस है जिस्म की जमा क्या होगी, जिस्म के अजसाम होगा, दस का सी। गालिब का मज़ार कहाँ है, तो दिल्ली में, ग्यारह का डी होगा। बारह है है ना, मिर्ज़ा नौसा किस किस किसे कहा जाता है, तो इसमें गालिब को कहा जाता है। रंज रंज खोहा है ना, ख्वागर हो इंसान तो मिट जाता है रंज, तो इसमें गालिब हो जाएगा, बी हो जाएगा, तेरह का बी। यासा यंगाजा चंगेजी की पैदाइश पटना सिटी के किस मोहल्ला में हुई थी, तो मोहल्ला का नाम था मगलपुरा। अगर पहाड़ काटने वाले से शायर के क्या मुराद है, तो इसमें है फरहाद। पंद्रह का ये बिल्कुल सही है। सोलह में इनमें से कौन सा पैरवी मेरे मीर के लिए नहीं जाना जाता है, तो इसमें हो जाएगा आपका यंगेजा चंगेजी। खलीलुर रहमान आजमा का मजमुआ क्या है, तो इसमें होगा नया अहदनामा, सत्रह का डी होगा। हम हम बांसुरी पे मौत की गाते रहे नगमा तेरा, ये किसकी गज़ल का मिसरा है, तो इसमें होगा खलीलुर रहमान। अठारह का डी है। जेल में से कौन सा शायर तरेंगे, तो इसमें आपके आता की कोई होगा, है ना, आपका उन्नीस का भी बिल्कुल सही है। बीस में अरबी हरफ की तहबी का कुल कितने हरूफ है, तो अरबी में अट्ठाईस को हो जाए। उर्दू का पहला खाका निगार कौन है, तो फरहतुल्ला बेग, इक्कीस का ये होगा। बाईस में देखिए, बाईस में ख्वाजा हसन निज़ामी ने, इसमें आपका होगा निज़ामुल मसाइक, ठीक है। तेईस नंबर है जेल में से सुलेमान नदवी की तसन्निफ, तो है ना आपका बी बिल्कुल सही है। ईसाई का एक अजाफी खूबी क्या है, तो इसमें देखिए चौबीस का आपका बिल्कुल बी होगा, ठीक है, बी बिल्कुल सही है। और पच्चीस में जाकिया आफाक, इसमें जो होगा ना डी होगा, पच्चीस का डी। छब्बीस में देखिए शामिल निसाब में इसमें आपका चौथे दरवेश की, छब्बीस का डी सही है। सत्ताईस है ना मंटवे की पहली अफसानी का नाम बताना है, तो इसमें होगा तमाशा, ठीक है।
अम्मू से जनाजा की कंधा दे, देने का वादा किसने किया था? तो बेटों ने। हाँ, सफ़ी जावेद का असल नाम क्या था? तो मोहम्मद सफ़ीउद्दीन। उनतीस का बी होगा। तीस में देखिए आपका बिल्कुल सही है, इब्राहिम सक्का हो जाएगा बी। और इकतीस है नजम खेती, तो इसमें बी हो जाएगा वक्त। थर्टी टू में इनमें से कौन सा मजमुआ, इसमें आपका ना कागजी पैराहन सी होगा। तैंतीस में अकबर इलाहाबादी, तो इसमें हो जाएगा जरीफाना शायर थे। और शायर को मिस मिली तो कलीसा में। थर्टी फोर में ये होगा। थर्टी फाइव है दौलत इज्जत व ईमान किसके कदमों पर शायर निसार करना चाहता है? तो महबूबा के। छत्तीस है ज़फ़र कमाली की कौन सी नज़म आपकी निसाब में किताब में शामिल है? मुतसायर। छत्तीस का बी होगा। सैंतीस है जाकिया आफाक इस्लामिया कॉलेज में ज़फ़र कमाली किस सूबे में लेक्चरर हैं? तो आपका हो जाएगा उर्दू, उर्दू में लेक्चरर थे मुतसा। इसमें आगा है ना अड़तीस का थर्टी बी हो जाएगा। ये आगे है उनचालीस नंबर में आपका उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी शामिल निसाब नज़म हम नौजवां हैं हम नहीं जानते, इस ये जो है ना आपका ए, सी होगा चालीस का सी। इकतालीस जो है बागो बिहार, तो ये अठारह सौ एक हो जाएगा। और बयालीस में ए हो जाएगा उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी। उर्दू की अदब इसमें आपका तैंतालीस का डी होगा, बिल्कुल डी सही है। अफसाना इसमें चौवालीस में बिल्कुल डी होगा चार, ठीक है। पैंतालीस नंबर है जिलानी बानो की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ छत्तीस में बी हो जाएगा। सफ़ी जावेद का पहला अफसाना कब हुई, कब हुआ? तो उन्नीस सौ तिरपन में। सैंतालीस है अहदुल्ला है ना भैंसा कौन था? तो इसमें आपका होगा ए, सी। और आगे सलाम बिन रज्जाक की पैदाइश कब हुई? तो उन्नीस सौ इकतालीस में, बी सही है। मौलाना आज़ाद की तारीख का नाम क्या है? तो फ़रे फ़रक, बी हो जाएगा। और है ना गुब्बारे खातिर किसकी मुसन्नफ़ है? तो मौलाना आज़ाद की पचास का सी। इक्यावन है मीर इनिस के हम एसार कौन है? तो आपका मीर हाँ बीर। और मुरसाइया गोई के लिए कौन सा है ना हयत इख्तियार की गई? तो आपका ए हो जाएगा फिफ्टी टू में। फिफ्टी थ्री में आपका मसनवी हो जाएगा सही जवाब, ठीक है। और फिफ्टी फोर में जो होगा आपका पाकिस्तान सही है सी। और फिफ्टी फाइव में है ना मिजाज का ताल्लुक की सूबा से था, तो इसमें आपका सी होगा। उर्दू अदब की तारीख शमाल जुनूब से होगा छप्पन का ए। संतावन में आपका हो जाएगा बी, बिल्कुल सही है। और अंठावन में आपका बी होगा कसीदा, ठीक है। उनसठ ने उर्दू शायर की, इसमें आपका उनसठ में बिल्कुल सी होगा अहमद फैज़, अहमद फैज़। उर्दू में किस ज़बान के, तो इसका आपका ए हो जाएगा हिंदी। इकसठ है इसमें फाइल के लिए मिसाल है, तो देखने वाला। सिक्सटी वन में हो जाएगा लफ्ज़ की कितनी ए, कितनी तरह के होती है, तो दो तरह के लफ्ज़ होती है, ठीक है। आगे देखिए तिरसठ जुमला में था, ये जो है माजी बाईद होगा। पढ़ेगा किस तरह का फेल है, तो पढ़ेगा जो है ना मुस्तकबिल है, आने वाला है, इसीलिए सी होगा चौंसठ का सी। पैंसठ है इल्म नहू में किसकी है ना बहत होती है, तो इसमें हरूफ की।
पैंसठ का सी होगा। सकता का मतलब है तो मुख्तसर ठहराव, सकता का मतलब है तो मुख्तसर थोड़ा सा ठहराव। सड़सठ है अफजल ने किताब पढ़ा, इसमें पढ़ा क्या है? तो पढ़ा जो है ना फेल है, सड़सठ का ये होगा। अड़सठ है मैं दिल्ली जाऊंगा, ये कौन सा ज़माना है? तो फेल मुस्तकबिल है, ठीक है। सिक्सटी एट में भी होगा। दर्जा जेल में खिताब कौन है? तो खानो बिहार, ठीक है। सिक्सटी नाइन में भी मुनासिब लफ्ज़ से जुमला मुकम्मल कीजिए, तुम क्या कर रही हो, हो होगा, है ना, बी होगा। आ, शेर का हमसूत लफ्ज़ क्या होगा? तो हमसूत लफ्ज़ शेर होगा सेवेंटी वन का। यहाँ से जाओ में जाओ कौन फेल है? तो फेल अमर है, बी हो जाएगा। सेवेंटी थ्री है रहमत आलिम, तो इसमें बी हो जाएगा, ठीक है। सेवेंटी थ्री में बी और सेवेंटी फोर में आपका बी होगा। थोड़ा सा यहाँ धुंधला आया है। ये, ये नई गाड़ी है, मैं मौसूफ़ कौन है? तो ये गाड़ी हो जाएगा, ठीक है। दर्जा जेल में एक मुअन्नस कौन है? तो मुनाजरा हो जाएगा, सेवेंटी सिक्स का डी है ना। किताब पढ़ी गई कौन फेल है? तो फेल नाकस, सेवेंटी सेवन में सी और सेवेंटी एट में आपका जम्मन होगा, सेवेंटी एट का है। और सेवेंटी नाइन में खार का हमसूत लफ्ज़ को क्या होगा? तो खवार, सेवेंटी नाइन में होगा। कलमा की कितनी किस्में होती है? तो कलमा की तीन किस्में होती है, अस्सी का बी। किस लफ्ज़ का मानी ख़त होता है? तो मकतूब का मतलब ख़त होता है, इक्यासी का है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग की कौन सी तसनीफ़ शामिल निसाब है? तो नज़ीर अहमद की कहानी, एट्टी टू में सी होगा। एट्टी थ्री जेल में मजमून कौन है? तो मिट्टी का तेल है ना, आपका तिरासी का बी होगा। ख्वाजा हसन निज़ामी की है ना कफालत किसने दी? हसन अली शाह, हुसैन अली शाह, ठीक है, एट्टी फोर में होगा। दर्जा जेल में से नाविल कौन है? तो तौबतुल नसू होगा, ठीक है, एट्टी फाइव का बी सही है, है ना। तनकीद किस तरह का अदब है? तो गैर अफसानवी है, ठीक है, एट्टी सिक्स में बी होगा। आगे है एट्टी सेवन, मदरसा अमदादिया दरभंगा में किस मारूफ अदीब ने तालीम हासिल की है? तो इसमें होगा सैयद सुलेमान नदवी, सतासी का सी होगा। निसाब में शामिल सैयद सुलेमान नदवी की मजमून का अनुमान क्या है? तो आपका बेज पुराने लफ्ज़ों की नई तहकीक बी होगा। और एक एक मुमताज़ नाकिद के अलावा वज़ीर आगा की हस शोहरत किस सनफ में थी? तो इंसाइया नगार, ठीक है, एट्टी नाइन में भी होगा। याकूब अलैहिस्सलाम और यूसुफ अलैहिस्सलाम की क्या निस्बत है? तो बाप और बेटे का, ठीक है, नब्बे का सी हो जाएगा। नाइन्टी वन निसाब में शामिल मैं यूनिवर्सिटी में किस मुसन्निफ़ का एहसान दानिश की है? नाइन्टी वन का बी होगा। आगे है सर, सरवर का पूरा नाम क्या था? तो जब है ना रजब अली बेग। नाइन्टी थ्री है दस्तान अफसाना अजायब कब लिखी गई? तो अठारह सौ पच्चीस ईस्वी में। और बेदी कब पैदा हुए? तो उन्नीस सौ पंद्रह में, चौरानवे का बी होगा। पंचानवे जेल में से कौन सा जेल में किसकी पैदाइश लाहौर में हुई? तो बेदी की पैदाइश लाहौर में हुई थी, नाइन्टी फाइव का बी होगा। कामिल इनकलाब का ताल्लुक अदब के किस सनफ से है? तो खुतबा से है, ठीक है ना, नाइन्टी सिक्स का बी होगा। नाइन्टी सेवन है अली सरदार जाफरी की पैदाइश कहाँ हुई? तो बलरामपुर हो जाएगा, नाइन्टी सेवन का ए। अली सरदार जाफरी उर्दू के किस अदबी तहरीक के नुमाइंदा शायर है? तो तरक्की पसंद तहरीक, नाइन्टी एट का ए होगा। नाइन्टी नाइन है नज़म गुफ्तगू के शायर ने किसके नाम मामून किया है? तो इसमें हिंद पाक दोस्ती के नाम, नाइन्टी नाइन का सी हो जाएगा। और अमीक हनफी का असल नाम क्या है? तो इसमें आएगा अब्दुल है ना अजीज हनफी। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, आपको 100% करेक्ट आंसर बताएगा। आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और दोस्तों साथियों में शेयर करें। अब पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का एक घंटी होता है उसे भी क्लिक कर लें। थैंक्स, जय हिंद, जय भारत।